Hello dear student, welcome to SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL. Myself Dr. Rahul Kumar. और आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं Chemistry क्लास 10th की पहली chapter Chemical Reactions and Equations की लेक्चर नंबर 2, जिसमें आज हम लोग कंप्लीटली डिस्कस करेंगे क्या balancing of chemical equations. Chemical equations को कैसे बैलेंस करना है। आज ये वीडियो देखने के बाद, आज ये लेक्चर आपको जो देखने के बाद पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। जो भी मन में डर रहता है कि Chemical Equations को कैसे बैलेंस किया जाएगा, तो इस लेक्चर को देखने के बाद आप पूरी तरह से कोई भी केमिकल रिएक्शंस को आसानी से बैलेंस कर सकते हैं। और इससे पहले यदि आप मेरे पहले लेक्चर्स, लेक्चर नंबर 1 को नहीं देखे हैं, जिसमें मैंने डिस्कस किया है, इंट्रोडक्शन दिया हूँ केमिकल रिएक्शंस क्या होती है, केमिकल रिएक्शंस की प्रॉपर्टीज, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, और बैलेंस और अनबैलेंस केमिकल इक्वेशंस क्या है, इसका डिटेल डिस्कशन लेक्चर नंबर 1 पे है। जाइए मेरे यूट्यूब चैनल पे, पहले तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि डेली अपडेट, डेली जुड़े रहने के लिए डेली क्लासेस को अपडेट करना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो, आज अभी स्टार्ट करने वाले हैं balancing of chemical equations. So balance तो मैंने पहले ही बताया था कि रिएक्शंस में हम लोग का क्या है, reactant gives product. So reactant का यदि हम लोग बात करते हैं डियर स्टूडेंट, डी रिएक्टेंट में जो each atom, number of atoms, जो नंबर ऑफ एटम्स बात करेंगे रिएक्टेंट्स का और प्रोडक्ट्स का, ईच एंड एवरी एटम्स का यदि बराबर है तो ही कहते हैं कि this is called balance chemical equations. तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग balancing of chemical equation, chemical reaction equations की पहली चैप्टर है। एक छोटा सा एग्जांपल के साथ में हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं। जैसे कि बात करते हैं, सिंपल से एग्जांपल मैं आप लोग को देता हूं अभी, अभी ध्यान से देखिए, F E plus F E, F E आपको देखो मैंने बताया था पहला ही क्लास में कि कुछ कुछ सिंबल्स है जो आप लोग 9 क्लास में भी पढ़े हैं। जैसे एफ ई जो होता है वह आयरन के लिए होता है। जो वाटर के साथ में हम लोग एफ ई को रिएक्शन कर रहे हैं एच टू ओ, तो ये देखिए हम लोग का बन रही है F E three O four and plus. तो ये सब रिएक्शंस भी समझ में आएगा धीरे धीरे जैसे जैसे क्लासेस खत्म होगी। और हाइड्रोजन गैस हम लोगों का यहाँ पर रिलीज हो रही है, ठीक है। सो यहाँ पर यदि हम लोग देखते हैं कि बैलेंस है कि अनबैलेंस है, पहले तो मैं रिएक्शंस को देखूंगा कि बैलेंस है कि अनबैलेंस है। सो मैंने जो लेक्चर नंबर 1 में बताया था कि क्या देखना है कि सिंपली यहाँ पर देख सकते हो एफ ई, ठीक है, यहाँ पर देखो एफ ई थ्री, तो यहाँ पर हम लोगों का देखने से ही पता चल रहा है कि this is unbalanced chemical equation, this is unbalanced. Then how to balance?
सिंपल सा मेथड जो हीट एंड ट्रायल मेथड जो 10th class में तुम लोग को पढ़नी है, सिंपली हम लोग हीट एंड ट्रायल मेथड से ही आसानी से इसको बना सकते हैं। कैसे? देखो इसमें क्या है कि थोड़ा सा ट्रिक लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि जो हम लोगों का देख रहे हो ना, जिसमें ज़्यादा नंबर ऑफ एटम्स होती है ना, उसको हम लोग पहले देखते हैं। तो यहाँ पर जो ज़्यादा नंबर ऑफ एटम है वो प्रोडक्ट में है F E three O four में। तो डियर स्टूडेंट इसमें हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखो, यहाँ पर एफ ई क्या है, सिंपली एक एटम है। यहाँ पर एफ ई को देखो तो थ्री एटम है, है कि नहीं, थ्री एटम है। सो हम लोग क्या करेंगे, अभी क्वेश्चंस को ऐसा ही रहने देते हैं। हम लोग यहाँ पर अभी इसको लिखते हैं कि F E plus H two O F E three O four और plus H two. So F E three है, सो यहाँ पर हम लोग को क्या करना होगा, थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूं। तो देख सकते हो यहाँ पर तीन एफ ई है, यहाँ पर भी तीन एफ ई है। अब हम लोग क्या करेंगे, काउंट ऑक्सीजन को करेंगे, ऑक्सीजन को। सो ऑक्सीजन यहाँ पर देख सकते हो क्या है, देखो तो ध्यान से, यहाँ पर four number of atoms oxygen है ना। और हम लोग रिएक्टेंट में देख रहे हैं क्या, सिर्फ एक ही ऑक्सीजन है, हम लोगों के पास क्या है, एक ही ऑक्सीजन है। तो इसको फोर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हम लोग फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। फोर से जब मल्टीप्लाई करेंगे तब हम लोग अब क्या देखेंगे कि हाइड्रोजन की संख्या अब कितनी रह गई रिएक्शन में, हाइड्रोजन। सो हाइड्रोजन को काउंट करते हैं। देखो तो यहाँ पर क्या है, दो हाइड्रोजन है। यहाँ पर देखो काउंट करो तो four into two, four into two कितना हो गया, एट हाइड्रोजन। सो रिएक्टेंट में हम लोग क्या देख रहे हैं कि एट हाइड्रोजन है, लेकिन प्रोडक्ट में हम लोग के पास सिर्फ दो हाइड्रोजन है। तो क्या करेंगे, इसको भी हम लोग फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देख सकते हो ये सिंपल सा मैंने एक एग्जांपल दिया और ये है बैलेंस हो गया। This reaction is called balance reaction. क्यों? Because the number of atoms, see here, number of atoms in reactant is equal to number of atoms in product. देख सकते हो ना, तीन एफ ई है, तीन एफ ई है, है ना। ऑक्सीजन देख सकते हो चार है, तो देखो फोर ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन देखो फोर टू जा एट है, यहाँ पर फोर टू जा एट है। तो ये एक सिंपल सा मैंने कॉमन एग्जांपल, सिंपल एग्जांपल दिया और जिसमें हम लोग बैलेंस करने के लिए सीख गए। अब थोड़ा थोड़ा हम लोग बढ़ते हैं, थोड़ा थोड़ा कुछ हार्ड क्वेश्चंस में। तो क्वेश्चन नंबर टू, पहले तो इसको नोट करते जाओ कॉपी में। यदि अभी भी तुम लोग नोट्स नहीं बनाना स्टार्ट किए हो तो नोट्स बनाना फटाफट फटाफट स्टार्ट करो। देखो कभी-कभी क्वेश्चन जो है कि वर्ड के फॉर्म में भी रहेगी। वर्ड के फॉर्म में कैसे रहेगी, सपोज मैं लिखता हूं एक क्वेश्चन, ध्यान देना, मैग्नीशियम, मैं आज सारे वैरायटी करा दूंगा। आज ये क्लास करने के बाद केमिकल जो बैलेंसिंग का क्वेश्चन का कोई भी तुम लोग को कहीं भी कुछ भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो मैग्नीशियम नाइट्राइड, ओके ध्यान देना, मैग्नीशियम नाइट्राइड प्लस हम लोग क्या कर रहे हैं, मैग्नीशियम नाइट्राइड को किसके साथ में रिएक्शन कर रहे हैं, वाटर के साथ में। यदि हम लोग रिएक्शन करते हैं किसके साथ में, वाटर के साथ में, तो गिव्स क्या हम लोगों का बन रहा है, देख सकते हैं इसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड।
मैग्नीशियम, देख सकते हो मैग्नीशियम। अब देखो सारा फार्मूला जो भी आ रहा है, जो वर्ड में से लिखा हुआ है, वो धीरे धीरे तुम लोग का सब चैप्टर के साथ में क्लियर होते जाएगा। Magnesium hydroxide and plus ammonia, A double M O N I A, ये अमोनिया, ठीक है। सो मैग्नीशियम नाइट्राइड का फॉर्मूला क्या होगा? सो मैंने बताया कि धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते सारे तुम लोग को क्लियर हो जाएगी। So magnesium nitride M G three N M G three N two plus, water का तो सबको पता है H two O, magnesium hydroxide M G O H twice, ammonia का होता है एन एच थ्री, है ना। अब आते हैं कि भाई ये बैलेंस है कि अनबैलेंस है, तो इसको हम लोग चेक करते हैं, देख सकते हैं ओ एच, देखो ना यहाँ पर देखने से लग रहा है, यहाँ पर हम लोग क्या बताएं ट्रिक कि जो ज़्यादा नंबर ऑफ एटम्स है पहले उसको ध्यान देंगे। तो नंबर ऑफ एटम्स देख रहे हो एम जी थ्री है, एन टू है, तो इसी को हम लोग रेफरेंस ले लेता हूँ, जो जहाँ पर ज़्यादा नंबर ऑफ एटम्स रहेगा उसको ध्यान देंगे। तो एम जी थ्री देखने से एम जी थ्री यहाँ पर आते हैं प्रोडक्ट में, एम जी क्या है, एम जी देख सकते हो सिर्फ वन है, तो बस वन जब है तो हम लोग इसको कैसे बैलेंस करेंगे, मैं यहीं पर मैं इसको लिख देता हूँ कि देखो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, देख सकते हो यहाँ पर मैंने क्या किया, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया। जब थ्री से इसको जब मल्टीप्लाई करूंगा, अब हम लोग देखेंगे कि नाइट्रोजन कितना है। सो नाइट्रोजन देख सकते हो डियर स्टूडेंट, सिंपल है, यहाँ पर नाइट्रोजन कितना दिख रही है, एन टू मीन्स दो नाइट्रोजन है। अब हम लोग आते हैं कहाँ पर, प्रोडक्ट पे। सो प्रोडक्ट में यदि हम लोग नाइट्रोजन देखेंगे तो क्या है, देख रहे हो एक ही नाइट्रोजन है। सो यहाँ पर हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर दिए। अब हम लोग ऑक्सीजन काउंट करेंगे और हाइड्रोजन काउंट करेंगे, एकदम स्टेप बाय स्टेप देखना है और बनते जाएगा सारा चीज अभी। सो देखो हम लोग प्रोडक्ट में देखते हैं, सबसे पहले ऑक्सीजन को काउंट करते हैं, ठीक है। सो देखो तो ऑक्सीजन यहाँ पर थ्री, यहाँ पर देखो तो क्या है टू है ना, ये टू, तो थ्री इंटू टू, तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि सिक्स ऑक्सीजन है, सिक्स ऑक्सीजन, और, और इधर तो ऑक्सीजन है नहीं। सो यहाँ पर जो हम लोग प्रोडक्ट में देख रहे हैं कि सिक्स ऑक्सीजन है, लेकिन रिएक्टेंट में देखो ध्यान से एक ही ऑक्सीजन है, देखो ध्यान से एक ही ऑक्सीजन है। सो बस कुछ नहीं करना है, सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब जब ऑक्सीजन देख लिया हूं तो अब क्या देखना होगा, हाइड्रोजन, कि हाइड्रोजन की संख्या कितनी है भाई, हाइड्रोजन बैलेंस है कि नहीं, ये भी तो देखना पड़ेगा ना। तो देखता हूं, देखो सिक्स यहाँ पर टू, तो कितना हाइड्रोजन है रिएक्टेंट में total, twelve hydrogen, twelve, okay. So twelve hydrogen जब है तुम्हारा, तो यहां पर देख सकते हो कि ये देखो तो ध्यान से ये टू और ये थ्री सिक्स हो गया, और थ्री और टू सिक्स हो गया, मतलब सिक्स इधर भी है और सिक्स ये भी है, मतलब ये बैलेंस है।
सो ये हो गया हम लोगों का बैलेंस, ठीक ना। तो कैसे करना है देख सकते हो, जो ज़्यादा नंबर ऑफ एटम्स रहेगा उसको हम लोग रेफरेंस लेंगे और उसको रेफरेंस लेने के बाद हम लोग देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ। और मैंने देखो बताया कि और क्वेश्चंस जो रह सकती है ऐसे भी रहेगी मैग्नीशियम नाइट्राइट वर्ड में, उसको हम लोग सिंबल में रिप्रेजेंट कर दिया जिसको इक्वेशन कहते हैं। Magnesium nitride plus water, so magnesium hydroxide plus ammonia, उसको रिएक्शन को लिखोगे और लिखने के बाद उसको बैलेंस करोगे। तो सिमिलरली एक हमें छोटा सा क्वेश्चन फिर से क्वेश्चन पे आ रहा हूँ, जो है क्वेश्चन में लिख रहा हूँ aluminium hydroxide plus sulphuric acid, question number third. देखो वन बाय वन करके नोट भी करते जाना है कॉपी पे, मैं बार बार कह रहा हूँ कि अपना हैंड रिटन नोट्स ही सबसे अच्छी होती है, ठीक है। Aluminium hydroxide, aluminium hydroxide, hydroxide, इससे पहले वाला वीडियो जरूर देखो, तब जाके केमिकल रिएक्शंस के बारे में पूरा डिटेल्स पता चलेगा, मैंने पूरा डिस्कशन किया हूँ उसमें। सो उस वीडियो को तो जरूर देख लो, आज ही देख लो, ठीक ना। उस वीडियो को एकदम देखना ही है, Chemical Equations क्या होता है, रिएक्शंस क्या होता है, बैलेंस अनबैलेंस क्या होता है, मैंने इसमें डिटेल बताया हुआ है। सो एल्यूमिनियम सल्फेट, एल्यूमिनियम सल्फेट, देखो इधर फॉर्मूला जो भी आ रही है ना अभी वन बाय वन करके, यदि तुम लोग को नहीं पता है कि सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला क्या है, ठीक ना, तो ये सब अभी ही तुम लोग याद करते जाओ, बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, अभी आराम से घर में बैठ कर पढ़ो। Aluminium hydroxide, so aluminium hydroxide का फॉर्मूला क्या होगा भाई? Aluminium hydroxide, hydroxide, aluminium, aluminium का सिंबल क्या होता है? ए एल, इतना सबको पता होगा, नहीं पता है तो भी कोई बात नहीं है, पढ़ाई तो करना ही है ना। Sulphuric acid H two S O four, sulphuric acid, okay. देख रहे हो फॉर्मूला भी याद करते जाना, मैं बार बार कह रहा हूं कि फॉर्मूला भी याद करना है। Aluminium sulphate A L two S O four thrice, A L two S O four thrice. अब वाटर तो सबको पता है भाई, एच टू, ठीक है। अब तो ये दिख रहा है सिंबल के फॉर्म में, हम लोगों ने इक्वेशन के फॉर्म में लिख दिया हूं। अब फिर वही ट्रिक पे आएंगे हम लोग, सिंपल सा ट्रिक, सिंपल सा ट्रिक। देख रहे हो, देख रहे हो number of atoms, number of atoms यदि बात करेंगे, देखो यदि इसको हम लोग रेफरेंस ले लेता हूं एल्यूमिनियम को, देख रहे हो ना यहाँ पर एल्यूमिनियम क्या है, टू है, रिएक्टेंट में एल्यूमिनियम क्या है, वन है। बस समझदार हो गए सब, अब फटाफट समझ में आ रहा होगा। ये हो जाएगा यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू से मल्टीप्लाई करने पर क्या देखेंगे डियर स्टूडेंट सिंपली कि एस ओ फोर क्या है, देखो तो यहाँ पर एस ओ फोर देख सकते हो, एस ओ फोर। सो उसको भी ध्यान में देखना होगा कि एस ओ फोर में क्या हो रहा है और कैसे हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। सो देख रहे हो कि एस ओ फोर यहाँ पर तीन है भाई, सिंपल तीन है, तो सोचना क्या है, यहाँ पर तो सिंगल ही दिख रहा है ना, तो बस सिंगल ही दिख रहा है तो इसको मल्टीप्लाई कर दो ना थ्री से, अब हम लोग काउंट करेंगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को कि भाई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बराबर है कि नहीं है, क्योंकि मैंने तो बड़ा बड़ा एल्यूमिनियम सबको कर दिया। अब हम लोग काउंट करो, चलो काउंट करते हैं। देखो तो यहाँ पर देखते हैं, देखो ऑक्सीजन कितना है यहाँ पर, देखो तो ऑक्सीजन तीन और ये दो छः, सिक्स ऑक्सीजन, ठीक है, सिक्स ऑक्सीजन देखता हूँ, लिखता हूँ यहाँ पर, ठीक ना। ये ऑक्सीजन कितना हो गया, सिक्स हो गया। यहाँ पर आओ, यहाँ पर देखो तो चार है यहाँ पर और तीन, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया है कि नहीं। तो फोर ट्वेल्व और सिक्स मिला करके हो गया एटीन। क्या देख रहे हो, एटीन। अब इधर काउंट करते हैं, ठीक है। सो ऑक्सीजन देख रहे हो यहाँ पर कितना है, फोर और थ्री तो ट्वेल्व, ओके। लेकिन यहाँ पर कितना है, एक ही तो है, तो हम लोग को एटीन चाहिए, एटीन। तो सोचना क्या है, सिक्स से मल्टीप्लाई यहाँ पर कर सकते हो, एक मिनट, सिक्स से मल्टीप्लाई। तो अब काउंट करो, देखो काउंट करके अब तुम्हारा ऑक्सीजन पूरा क्लियर हो गया, पूरा बैलेंस हो गया। अब यहाँ करने के बाद हाइड्रोजन को देखना होगा, देखो वन बाय वन करके सारे चेक करना होगा, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, हर एक each and every element reactant का और प्रोडक्ट का इक्वल जब तक नहीं होगा तब तक बैलेंस नहीं होगा, ठीक है। सो हाइड्रोजन को देखता हूं, सो देखो यहाँ पर क्या है, थ्री टू सिक्स, यहाँ पर थ्री और two six, six plus six twelve, now here twelve, okay very good, balance है भाई, हो गया बैलेंस, कंप्लीट हो गया बैलेंस। तो देख रहे हो ना, बैलेंसिंग जो है सिंपल हीट एंड ट्रायल से मैं ट्रिक बता रहा हूं, जो ये सिंपल मेथड है, एकदम सिंपल, और अभी ही अभी तुम लोग का क्लियर हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद में, ठीक है। तो यहाँ तक एकदम आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मैं एक छोटा सा एग्जांपल फिर से दे रहा हूँ, एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, ध्यान से, ध्यान से देख सकते हो, फोर नंबर। मैंने बोला हूँ कि लास्ट वीडियो जरूर देखो, उसमें पूरा डेफिनेशन के साथ मैं सारी चीज में पढ़ाया हूँ, ठीक है। देखो एच एन ओ थ्री, ये वर्ड में नहीं है, simple H N O three nitric acid plus C A O H twice, क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। देखना सारा चीज क्लियर होगा, अभी तो पढ़ाई स्टार्ट ही हुआ है, ये लेक्चर नंबर टू है। अभी जब सारा लेक्चर कंप्लीट होगा ना तो केमिकल रिएक्शन जो भी है 10th क्लास में तुम लोग एकदम इसमें कुछ भी नहीं बचेगा, सारा चीज क्लियर हो जाओगे, सारा चीज क्लियर हो जाएगा, सारा चीज, ठीक है। तो देख सकते हो मैंने एक क्वेश्चन दिया बोर्ड पे, एच एन ओ थ्री है plus C A O H twice, C A O H twice give C A N O three, calcium nitrate plus H two O, है ना। फिर से वही कहानी, फिर से वही कॉन्सेप्ट, ठीक है। ध्यान से देखो, इस चीज को हम लोग देख सकते हैं, है ना। सी ए, सो सी ए क्या है यहाँ पर, एक तो है, इधर भी एक है भाई, ठीक है कोई बात नहीं। N O three, N O three लेकिन यहाँ पर डबल है, और एन ओ थ्री देख रहे हो क्या है, सिंगल है। बस सोचना क्या है, यहाँ पर टू हो गया। मैं दोबारा नहीं लिख रहा हूं, लेकिन तुम लोग जब कॉपी में नोट्स बनाओगे ना तो क्वेश्चन को लिखोगे, उसका नीचे में बैलेंस करोगे, तब तुम लोग को पता चलेगा ना कि हाँ भाई कहां से क्या किया था। तो हमेशा याद रखोगे, क्वेश्चन को लिखोगे और क्वेश्चन को लिखने के बाद में उसका नीचे में उसका आंसर लिखोगे कि ये बैलेंस मैंने किया है। तो देखो एन ओ थ्री, देख रहे हो एन ओ थ्री डबल हो गया, क्लियर है। अब हम लोग बढ़ता हूं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को काउंट करना पड़ेगा, ये भी तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना। सो ऑक्सीजन को काउंट करो थ्री एंड टू, देखो ध्यान से थ्री एंड टू सिक्स हो गया, और यहां पर टू है, ओनली टू, सो एट हो गया। आगे बढ़ो, थ्री एंड टू सिक्स हो गया, यहां पर देखो एक ही है तो भाई क्यों एक रहोगे, लो डबल कर दिया। सो क्या हो गया, दो ऑक्सीजन आठ oxygen, very clear. Hydrogen count कर लेता हूं, two hydrogen two hydrogen two, four hydrogen four and four hydrogen, देख रहे हो। तो ये हो गया हम लोगों का बैलेंस, ये क्या हो गया, बैलेंस हो गया। सो देख रहे हो चार एग्जाम्पल में जो तुम लोगों को बताया कि चार एग्जाम्पल में कि how to balance, balancing of chemical equations, chemical equations को हम लोग कैसे बैलेंस करेंगे। तो देखो ये जो देख रहे हो वन टू थ्री फोर, इस चीज को यदि तुम पूरी अच्छे तरह से स्क्रीनशॉट ले लो, इसको पहले स्क्रीनशॉट ले लो, ओके। सो देख रहे हो सबसे पहले हम लोग जो बड़ा नंबर ऑफ एटम ज्यादा है उसको हम लोग देखेंगे, उसके बाद हम लोग उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे। जैसे एफ ई थ्री, देखो ध्यान से एफ ई थ्री, तो यहाँ पर एफ ई एक है इसीलिए तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, कोई टेंशन नहीं लेना, सिंपल। फिर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का काउंट करेंगे और उसके अकॉर्डिंग बढ़ेंगे। देखो मैंने वर्ड में लिखा था, मैंने, मैंने कहा भी कि सारे वर्ड्स जो लिखा हुआ है उसको फॉर्मूला एक एक करके सारे फॉर्मूला क्लियर होगी, धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते होगा। ये लेक्चर नंबर टू ही है, जब फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग, अभी टाइप्स ऑफ रिएक्शंस पढ़ेंगे तब और ज़्यादा रिएक्शंस हम लोग आते जाएगा। So aluminium hydroxide sulphuric acid aluminium sulphate plus water, फिर इसको कैसे बैलेंस किया, एकदम दिख रहा है कि मैंने कोई बड़ा क्वांटिटी जहां नंबर ऑफ एटम ज़्यादा था उसको देख लिया, एल्यूमिनियम से काउंट करना शुरू किया। सो एल्यूमिनियम में मैंने देखा क्या है कि दो से मल्टीप्लाई करना है, फिर एस ओ फोर को देखेंगे तो इस तरह से हाइड्रोजन फिर ऑक्सीजन को काउंट करेंगे। सिमिलरली यहाँ पर भी मैंने देखा, ठीक है। सो ये चार जो मैंने क्वेश्चन कराया है जिसमें बैलेंसिंग और हीट एंड ट्रायल मेथड से मैंने सिंपली सॉल्व करने के लिए बताया, simply how to balance. Okay, so आज ये लेक्चर तो देखने के बाद तुम लोग को बैलेंसिंग ऑफ Chemical Equation से डर तो मिट गया होगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन लेक्चर नंबर वन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो जितना जल्दी कर सकते हो, और हमसे जुड़े रहने के लिए भी सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा ना, क्योंकि डेली क्लासेस चलेगी, सारे हर चीज़ के step by step topic wise classes चलेगी, ठीक है।
सो, मैं इस इस चीज़ को अच्छे से नोट्स बनाना है तुम लोग को, कॉपी में अच्छे से लिखना है। और मैंने बार बार यही कह रहा हूँ कि hand written notes is better. Okay, so आज की क्लास यहीं तक रहेगी। लेक्चर नंबर थर्ड में मैं फिर से आता हूँ, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन को कंटिन्यू करूंगा, जहां पर मैं टाइप्स ऑफ Chemical Equations चाहे टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस के बारे में डिस्कस करेंगे, different different types of reactions. So जुड़े रहने के लिए, मेरे क्लासेस को अपडेट करने के लिए, अपडेट रहने के लिए जो होता है चैनल को सब्सक्राइब करना करना पड़ेगा, ठीक है। और so okay, good bye, good night and हम लोग जो मिलेंगे फिर से नए टॉपिक के साथ में। So okay.